उधारन दस बहुपद दो यू की घाद दो रिण चार यू धन तीन में क्या जोडे की योगफल चार यू की घाद तीन रिण पांच यू की घाद दो धन एक प्राप्त हो माना बहुपद पी यू बराबर दो यू की घाद दो रिण चार यू धन तीन में बहुपद क्यू यू को जोडने पर बहुपद आर यू बराबर चार यू की घाद तीन रिण पांच यू की घाद दो धन एक प्राप्त होगा अर्थात बहुपद पी यू धन बहुपद क्यू यू बराबर बहुपद आर यू या बहुपद क्यू यू बर बराबर बहुपद R U बहुपद P U को अपक्षांतर करने पर रिण बहुपद P U हमें प्राप्त होंगा या Q U बहुपद Q U बराबर बहुपद R U जो है हमारे पास इसे हम कोश्टक मिलेंगे 4 U का घा तीन रिण 5 U की घा दो धन एक रिण बहुपद P U जो है हमारे पास है 2 U की घा दो रिण 4 U धन तीन बराबर कोश्टक को हम खोलेंगे तो कोश्टक को खोलने पर 4 U की घा तीन रिण 5 U का घा दो धन एक दूसरे कोश्टक को जब हम खोलेंगे तो रिण चिन बहार है रिण 2 U की घा दो धन 4 U रिण 3 बराबर चार U की घा तीन रिण 5 U की घा दो रिण 2 U की घा दो धन 4 U धन एक रिण 3 बराबर 4 U की घा तीन यहाँ पर रिण 5 U की घा दो और रिण 2 U की घा दो आपस में इसको जोड़ेंगे तो कोश्टक में हमारे पास रिण 5 रिण 2 उभै निष्ट U की घा दो बहार निकलेंगा धन 4 U धन 1 रिण 3 बराबर 4 U की घा तीन धन धन 5 रिण 2 रिण 7 U की घा दो धन 4 U धन 1 रिण 3 बराबर रिण 2 बराबर 4 U की घा तीन रिण 7 U की घा दो धन 4 U रिण 2 हमें प्राब्त हुआ इस तरह से हमें दो बहुपदो के बीच का जो अंतर हैं हमें चार U की घा तीन रिण 7 U की घा दो धन 4 U रिण 2 प्राब्त हुआ यहां इस उधारण का हल होगा प्राब्त है